आज से कुछ दिन पहले जॉर्ज सोरोस नाम का अरबपति भारत के लिए अडानी और मोदी को संकट बता रहा था।
Modi and business tycoon Adani are close allies. Adani is accused of stock manipulation and his stock collapsed like a house of cards.
ये वो समय था जब अडानी के शेयर Hindenburg report से धड़ाधड़ गिर रहे थे और भारत के विदेश मंत्री को यह बोलना पड़ा था।
Mr. Soros is a old, rich, opinionated person sitting in New York who still thinks that his views should determine how the entire world works.
परंतु इस सप्ताह यूएस का एक बड़ा सिलिकॉन वैली बैंक डूब गया। उसके पीछे दूसरा डूबने को तैयार है, जिससे पूरी दुनिया की मार्केट गिर रही है। दुनिया भर के स्टार्टअप्स में बेचैनी है कि एम्प्लॉयज की सैलरी निकलेगी या नहीं। कुछ लोग 2008 जैसा माहौल बनने की बात कर रहे हैं, परंतु यूएस में रहते रहते Hindenburg की आंख से यह भयानक कांड कैसे बच गया? चलिए आज यही बात करते हैं कि सिलिकॉन वैली बैंक कैसे डूबा, क्या ये कोई स्कैम है? Hindenburg ने साफ-साफ दिख रहे इस कांड पर रिपोर्ट क्यों नहीं बनाई? कैसे यूएस गवर्नमेंट और एजेंसीज धृतराष्ट्र मोड में दिखी थी? भारत पर इस प्रकरण का क्या असर होने वाला है और क्या GAUTAM ADANI आज मंद मंद मुस्कुरा रहे होंगे? जानेंगे आज। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखते रहिए Aaj ki taza khabar। तो यूएस के सबसे बड़े बैंक्स में से एक SVB यानी सिलिकॉन वैली बैंक, जिसमें बिलियंस ऑफ डॉलर्स डिपॉजिट थे और अधिकतम खाते स्टार्टअप्स या वेंचर कैपिटलिस्ट यानी, अ, स्टार्टअप्स में पैसा लगाने वाली कंपनीज उनके थे, उसे इस 10 मार्च को बैंकिंग रेगुलेटर्स ने बंद कर दिया जब अचानक से बैंक कोलैप्स हो गया। ये यूएस की हिस्ट्री का दूसरा सबसे बड़ा धड़ाम था और इसके पीछे पीछे ही सिग्नेचर बैंक भी डूब गया, जो कि तीसरा सबसे बड़ा कोलैप्स था। अब आप कहेंगे कि अचानक से ये कैसे गिर गया, तो यही पर सारा खेल है। पर भारत पर असर, आप लोगों की सैलरी, अडानी Hindenburg जैसी जैसी चीजों तक पहुंचना है तो पहले ये जानना पड़ेगा कि सिलिकॉन वैली बैंक डूबा कैसे। तो जी 8 मार्च को SVB ने दिखाना आरंभ किया कि उसके पास कैश नहीं है, जिसे अरेंज करने के लिए पहले उसने अपने कुछ शेयर्स बेचने का प्रयास किया, फिर पूरे बैंक को ही बेचने का प्रयास किया। मार्केट में खबर निकली, इन्वेस्टर्स की फट गई और उन्होंने अपना पैसा निकालना शुरू कर दिया। यानी लालटेन से उजाला कर रहे थे पर कोई उसे भी फोड़ गया। तो बेसिकली पूरी कहानी आरंभ हुई कैश क्रंच से। वो क्यों हुआ? तो जी हर बैंक की तरह सिलिकॉन वैली बैंक में भी क्लाइंट्स अकाउंट खोलकर पैसा डिपॉजिट करते थे। अब इस पैसे को SVB यानी सिलिकॉन वैली बैंक और पैसा कमाने के लिए लोन्स और बॉन्ड्स में इन्वेस्ट कर देता था। पर पिछले कुछ समय से लोन्स और बॉन्ड्स वर्थलेस हो गए। क्यों? क्योंकि यूएसए में पिछले कुछ समय से सरकार इंटरेस्ट रेट बढ़ा रही है, जो आप स्क्रीन पर इस ग्राफ में देख सकते हैं। इसकी वजह से घर खरीदना, गाड़ी खरीदना या और चीज़ें जो लोग बैंक से लोन लेकर खरीदते हैं उस पर इंटरेस्ट बढ़ गया, यानी महंगी हो गई। महंगा होते ही माल कम बिकता है, तो लोग लोन कम ले रहे हैं और लोन्स के ऊपर ही बैंक चलते हैं। सेम स्टोरी बॉन्ड्स की है, जिनके मैच्योर होने का एक टाइम होता है। ये कैश क्रंच का एक कारण है। पर मार दोहरी थी। SVB में अधिकांश अकाउंट वेंचर कैपिटलिस्ट के थे, जिस इंडस्ट्री में स्लो डाउन चल रहा है कुछ समय से। उसके बाद स्टार्टअप्स के थे जो वेंचर कैपिटलिस्ट की वजह से सर्वाइव करते हैं। तो इस स्लो डाउन से डिपॉजिट कम हो रहे थे, उल्टा वेंचर कैपिटलिस्ट जो थे वो बैंक से अपना पैसा निकाल रहे थे। अब पैसा डिपॉजिट हो नहीं रहा, उल्टा निकल रहा है, बॉन्ड्स का पैसा मैच्योर नहीं हो रहा, लोन्स लोग कम ले रहे हैं, तो हो गया कैश क्रंच। पहले शेयर बेचकर फिर बैंक बेचकर कुछ पैसा जोड़ना चाहा तो यूनियन स्क्वायर वेंचर्स जैसे अनेक मालदार संस्थाओं ने पैसे ही निकाल लिए अपने, तो हो गया बैंक कोलैप्स। ले लो मजे। पर इसका भारत पर प्रभाव क्या है और Hindenburg ने इस पर रिपोर्ट क्यों नहीं निकाली है? अब मामला लफड़े वाला बनता है। तो जी भारत पर प्रभाव आगे देखते हैं। पर एक स्ट्रेंज बात हुई, यूएसए में पूरा प्रकरण हुआ और यूएसए में ही बैठी Hindenburg नाम की जो संस्था है उसने कोलैप्स से पहले और कोलैप्स के बाद कोई भी रिपोर्ट नहीं निकाली। क्यों निकालनी चाहिए थी इस संस्था को रिपोर्ट? क्योंकि Hindenburg का काम ही है कंपनीज के parameters, balance sheet, valuation, market rates वगैरह स्टडी करना और कमियां निकालकर रिपोर्ट सार्वजनिक करना। ADANI के केस में भी यही हुआ था। Hindenburg ने रिपोर्ट बनाई कुछ अनप्रूव्ड एलिगेशंस के साथ, सार्वजनिक की, मार्केट में डर फैला और ADANI के शेयर गिर गए। कुछ लोग कहेंगे कि हो सकता है भाई Hindenburg को कमी ही ना मिली हो silicon valley bank में। तो जी Hindenburg को एक अनप्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन प्रूव करता है। क्यों? क्योंकि silicon valley bank में जितने डिपॉजिट खाते थे उनमें से 50% से ऊपर वेंचर कैपिटलिस्ट और स्टार्टअप्स के थे। इनफैक्ट कोलैप्स का सबसे बड़ा कारण ही यही था, क्योंकि ये वाला जो सेक्टर है वेंचर कैपिटलिस्ट वाला, ये स्लो डाउन में चल रहा है। एक इंडस्ट्री पर इतनी डिपेंडेंस, इंडस्ट्री गई, बैंक गया, इसे कोई बच्चा भी पकड़ सकता था। Hindenburg ने क्यों नहीं पकड़ी पता नहीं। इसके दो ही कारण हो सकते हैं, पहला अनप्रोफेशनलिज्म और दूसरा किसी एजेंडाधारी इकोसिस्टम का अंग होना। HINDENBERG REPORT पर भारतीय कोर्ट भी एक अन्य केस में बैन लगा चुकी हैं, तो भाई अनुमान से तो Hindenburg के केस में दोनों रीजन भी हो सकते हैं। Silicon valley bank के बंद होने से कुछ दिन पहले ही फोर्ब्स ने अपनी लिस्ट में इसे अमेरिका के बेस्ट बैंक्स में बताया था। इस लिस्ट पर लोग भरोसा करते हैं। अमेरिका का बेस्ट बैंक कुछ ही दिनों में डूब गया, ऐसे रीजन से जिसे बच्चा भी पकड़ सकता था। ऐसी रिपोर्ट और लिस्ट पर भरोसा करके ADANI प्रकरण के बाद भारत से लोगों ने पैसा खींच लिया। आज प्रश्न Hindenburg और फोर्ब्स जैसी संस्थाओं पर खड़ा होता है। लोगों ने बैंक पर फ्रॉड का केस कर दिया है। इस फ्रॉड से Hindenburg पर कोई असर क्यों नहीं हुआ है पता नहीं, किंतु भारत पर इस बैंक के कोलैप्स का क्या असर हुआ है?
भारत में इस समय नब्बे हजार से अधिक स्टार्टअप कंपनीज चल रही हैं। यह क्रांतिकारी है, पर इसमें भी बहुत सी स्टार्टअप कंपनीज जो है ना, उन्होंने अपना पैसा सिलिकॉन वैली बैंक में डाला हुआ था। बैंक डूब गया, यूएस गवर्नमेंट ने पैसा निकालने पर लिमिट लगा दी और भारतीय स्टार्टअप्स के मिलियंस ऑफ डॉलर्स फंस गए। पैसा नहीं तो एम्प्लॉयज की सैलरी कहां से दें, तो मास ले ऑफ या कंपनी बंद करने की नौबत है। बात यहां तक पहुंच गई थी जो कदाचित यूएस गवर्नमेंट द्वारा लिमिट बढ़ने पर रुक जाए। स्थिति यह है कि स्टार्टअप्स भारत सरकार के मंत्रियों से मिल रहे हैं बचाव के लिए। भारत सरकार देसी लोन्स पर बात करने लगी है स्टार्टअप्स को बचाने के लिए। नजारा टेक्नोलॉजीज के नीतीश अपने करोड़ों रुपयों का वेट कर रहे हैं। भारत के सेंसेक्स से पांच दिनों में चार प्रतिशत पैसा गायब हो गया है इसी बैंक के कोलैप्स से। यहां तक कि भारत का 116 वर्ष पुराने एक बैंक को भी ट्रबल में बताया गया इसी कारण से, जो बाद में र्यूमर निकलता है, पर ऐसे र्यूमर ना मार्केट पर भारी पड़ जाते हैं। और भारत ही नहीं, विश्व में भी यही हाल है। सैम फ्रैंकलिन एक लंदन बेस्ड कंपनी का मालिक कह रहा है कि भाई नब्बे प्रतिशत पैसा SVB में था, एम्प्लॉइज की सैलरी कहां से दूं। हांगकांग बेस्ड फाउंडर्स का भी यही हाल है और चीन के स्टार्टअप्स भी पैसा निकाल रहे हैं SVB से। पूरी दुनिया की मार्केट को डुबाने और दुनिया में धंधा मंदा करने वाले बैंक कोलैप्स की ये जो गाथा है, ये Hindenburg की पकड़ में क्यों नहीं आई, ये हमें नहीं समझ में आ रहा। कितना उतरता है आपके गले से आप बताइए। पर चलिए अब इस पूरे प्रकरण को ADANI प्रकरण से कंपेयर करते हैं। USA government Silicon Valley Bank में लोगों का पैसा बचाने के लिए एक फंड क्रिएट कर रही है। इससे इस पूरी भसड़ को समाप्त किया जाएगा, ऐसा गवर्नमेंट कह रही है। इसके अलावा ट्रंप की लाई गई एक पॉलिसी जो थी उस पर भी इसका पूरा ब्लेम डाला जा चुका है। सही या गलत, ये जो है वो यूएस चुनावों के लिए इंपॉर्टेंट है, तो इस भसड़ में हम क्यों जाएं। क्या US government Silicon Valley Bank को बेल आउट कर रही है? वॉक्स की इस रिपोर्ट के अनुसार तो हाँ, पर थोड़ा सा टेक्निकल होकर। यूएस में इससे पहले भी कंपनीज को बेल आउट दिया गया है, पर किसी ने क्रोनी कैपिटलिज्म का नारा नहीं लगाया। सोचिए ADANI की कंपनी डूबती, भारत सरकार बेल आउट करती, टेक्निकल होकर ही करती चाहे, दिल्ली से केरल तक किस प्रकार का माहौल बनाया जाता।
तमिलनाडु से लेकर केरला, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, सब जगह एक नाम सब जगह हमें सुनने को मिला, ADANI.
सिलिकॉन वैली बैंक के 8000 से अधिक एम्प्लॉयज हैं जिनकी नौकरी जाने वाली है। दस हजार स्टार्टअप्स और एक लाख और एम्प्लॉयज पूरे विश्व में उनका ले ऑफ हो सकता है इस पूरे इंसिडेंट से जुड़ने के बाद। भारत में ADANI ग्रुप पर आरोप लगे। शुरू में 90 अरब डॉलर का नुकसान बताया गया उन्हें, परंतु ग्रुप से एक भी व्यक्ति को ले ऑफ नहीं किया गया। बिल एकमैन, अमेरिकन इन्वेस्टर, जो ADANI प्रकरण के समय ADANI ग्रुप के लिए डूम्सडे की मांग कर रहा था, वो आज यूएस गवर्नमेंट से सिलिकॉन वैली बैंक के लिए बेल आउट की मांग कर रहा है। ब्लूमबर्ग जैसी संस्थाएं ADANI प्रकरण से भारत पर अटैक कर रही थी, वो आज सिलिकॉन वैली बैंक प्रकरण को क्रिप्टो करेंसी का फिकलनेस बता रही हैं। क्रेडिट सुइस वो पहला बैंक था जिसने ADANI के स्टॉक्स को ना छूने के लिए रिपोर्ट निकाली थी।
आज क्रेडिट सुइस के शेयर 30% गिरे हैं एक दिन में। पर अब ये जानना चाहिए कि कैसे ADANI को गिराने का प्रयास भारत को गिराने का प्रयास था, कैसे ADANI इससे बाहर आते दिख रहे हैं और कैसे यूएस फंसता दिख रहा है। ADANI पर HINDENBERG REPORT और SVB पर चुप्पी और कुछ ही दिनों में जॉर्ज सोरोस का यह बयान भारत पर एक सुनियोजित आक्रमण की तस्वीर बनाता दिखता है।
Modi and business tycoon Adani are close allies. Adani is accused of stock manipulation and his stock collapsed like a house of cards.
Soros इससे कई और देशों को नुकसान पहुंचा चुका है, जिसमें यूके भी है। इतने सब के बाद ADANI कंपनीज के शेयर गिरे, पर भारत की मार्केट पर खास फर्क नहीं पड़ा। न्यूयॉर्क टाइम्स की ये रिपोर्ट उनका दुख दिखाती है कि भाई भारत की जो मार्केट है ना वो गिरी क्यों नहीं। ADANI की कंपनीज जैसे Adani enterprise, Adani ports, transmission और बाकी भी मार्केट में वापसी कर रही हैं। ADANI को कुछ नहीं हुआ है। हाँ, यूएस में दो बैंक जरूर डूब चुके हैं, फर्स्ट रिपब्लिक बैंक और कई अन्य रीजनल बैंक्स भी खतरे के, अ, बादलों के बीच में आ चुके हैं और यही अंतिम सत्य है। भारत कदाचित अनटच्ड निकल जाए, स्टार्टअप्स को भी सरकार मदद दे ही देगी, परंतु HINDENBURG जैसी संस्थाओं के अनप्रोफेशनल एटीट्यूड से यह पूरा प्रकरण पर्दा उठाता है। आप क्या सोचते हैं इस पूरे केस के बारे में? क्या यूएस के और बैंक्स डूबेंगे? क्या ADANI और जल्दी वापसी करेंगे? कमेंट्स में अच्छा बुरा कुछ भी लिखिए, पर लिखिए ज़रूर। बेस्ट कमेंट्स जो है ना उनको लाइक किया जाएगा। सब्सक्राइब और लाइक किए बिना गए इस वीडियो को तो भाई एसवीएल में जो है ना आपका खाता खुल जाएगा। सपोर्ट अवश्य कीजिए हमें Patreon डॉट कॉम पर, लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में आपको मिल जाएगा। आपके सपोर्ट से ही चैनल जो है वो चलता है। आप देख रहे थे Aaj ki Taza Khabar। जय हिंद, जय भारत।